TAG TV updates you about corona situation in Canada and around the globe. Daily Canadian News Bulletin in Hindi and Urdu only at TAG TV.
Kabul में फंसे अफराद के लिए मिलिट्री फ़्लाइट ऑपरेशन बहाल कर दिया है। जस्टिन ट्रूडो का कहना था कि दो फौजी तैयारों की मदद से काबुल में फंसे अफराद को निकाला जाएगा। लोगों को अफगानिस्तान से निकालने में कनेडियन फौजी भी हिस्सा लेंगे। कनेडियन सूबे ओंटेरियो की प्रोग्रेसिव कंजर्वेटिव पार्टी पीसी की तरफ से ओंटेरियो के रिहायशियों को भेजे जाने वाले खतूत के बारे में जो इनवॉइस की तरह नज़र आते थे, शदीद तनकीद की ज़द में आए और इस बात पे माजरत की है। टोरंटो में महकमा मौसमियात की गर्मी में मज़ीद इजाफे की पेश गोई। उन्नीस सौ पैंसठ में अगस्त के महीने में शदीद गर्मी का रिकॉर्ड टूटने का खदशा। दर्ज हरारत चालीस डिग्री सेंटीग्रेड तक जा सकता है। कनाडा भर में कोरोना वायरस के वार जारी। मरीजों की मजमूई तादाद चौदह लाख बासठ हज़ार नौ सौ छः तक जा पहुँची। ऑन्टेरियो सूबे में कोरोना केसेस की तादाद सबसे ज़्यादा। हुकूमत की तश्कील के लिए तालिबान रहनुमा काबुल पहुंचना शुरू। सुहेल शाहीन कहते हैं कि अफगानिस्तान का नया आइन तैयार किया जाएगा। काबुल से पाँच दिन में अट्ठारह हज़ार अफराद का इनखला। अमरीकी हुकूमत ने अफगान जंग से मुतालिक सच नहीं बताया। वाशिंगटन पोस्ट की रिपोर्ट में कहा गया है कि जो बाइडन इंतज़ामिया को तालिबान के कब्ज़े से मुतालिक तेरह जुलाई को ख़बरदार कर दिया गया था। अफगानिस्तान के मामले पर तुर्क सदर का दो टोक मौक़िफ़ सामने आ गया। तालिबान ने अमरीकी फ़ौज की बायोमेट्रिक डिवाइसेस कब्ज़े में ले ली। चीन का कहना है कि आलमी बरादरी अफगानिस्तान पर दबाव डालने के बजाय उसकी मदद करे। दुनिया भर में कोरोना वायरस की तबाहकारियाँ जारी। कोरोना वायरस से एक ही दिन में साढ़े ग्यारह हज़ार से ज़ायद अमवात। मुतासर अफराद की तादाद इक्कीस करोड़ आठ लाख चौवन हज़ार नौ सौ सात तक जा पहुँची। हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ।
ग्रीनिश हैंड सैनिटाइजर ना ऑयली ना स्टिकी ना बदबू और मुकम्मल अब्जॉर्प्शन और हाथ नर्म, मुलायम और साफ। आज ही अपनी करीबी फार्मेसी से ख़रीदें या हमारी वेबसाइट पर ऑर्डर करें। www.greenish.com।
कनेडियन वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने जुमरात को सहाफ़ियों से बातचीत करते हुए कहा कि आने वाले हफ्तों में बहुत से लोगों को अफगानिस्तान से निकालना तकरीबन नामुमकिन हो जाएगा। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
कनाडा ने काबुल में फंसे अफराद के इनखला के लिए मिलिट्री फ़्लाइट ऑपरेशन बहाल करने का ऐलान कर दिया। वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो कहते हैं, दो फौजी तैयारों की मदद से काबुल में फंसे अफराद को निकाला जाएगा।
इनखला के लिए कैनेडियन फ़ौजी काबुल में मौजूद हैं। वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने जुमेरात को सहाफ़ियों से बातचीत करते हुए कहा है कि आने वाले हफ्तों में बहुत से लोगों को अफ़गानिस्तान से निकालना तकरीबन नामुमकिन हो जाएगा, जिसकी वजह यह है कि तालिबान मुल्क छोड़ने के ख्वाहिशमंद अफगानों की एयरपोर्ट तक रसाई रोकने का सिलसिला जारी रखे हुए हैं। ट्रूडो ने सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए कहा कि जब तक तालिबान अपना अंदाज़ नुमाया तौर पर तब्दील नहीं करते, जिस पर आलमी बिरादरी और कनाडा काम कर रहे हैं, बहुत से लोगों को बाहर निकालना बहुत मुश्किल होगा। अभी हाल ही में ट्रूडो ने कहा था कि कनाडा के दो तैयारे काबुल बाकायदगी से परवाज़ें करेंगे ताकि लोगों को निकालने में मदद मिल सके। ट्रूडो ने कहा कि कनाडा के फ़ौजी भी इनखला की कोशिशों में बैनुल अक़वामी शराकत दारों की मदद के लिए ज़मीन पर पहुँच गए हैं। जस्टिन ट्रूडो ने मज़ीद कहा कि लोगों को बाहर निकालने के हवाले से ज़मीनी सतह पर हकीकी चैलेंजेस और रुकावटें मौजूद हैं। हालांकि हमारी वाज़ेह ख्वाहिश है कि कनाडा और दुनिया भर के ममालिक ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को महफूज मुकाम तक पहुँचाएँ, लेकिन दूसरी तरफ ज़मीनी सूरत हाल इंतहाई पेचीदा और इंतहाई मुश्किल है।
कैनेडियन सूबे ओंटारियो की प्रोग्रेसिव कंजर्वेटिव पार्टी पीसी की तरफ से ओंटारियो के रिहायशियों को भेजे जाने वाले खतूत के बारे में जो इनवॉइस की तरह नज़र आते थे, शदीद तनकीद की ज़द में आए और इस बात पे माजरत की है।
कैनेडियन सूबे ऑन्टेरियो की प्रोग्रेसिव कंजर्वेटिव पार्टी की तरफ से ऑन्टेरियो के रिहायशियों को भेजे जाने वाले खतूत के बारे में जो इनवॉइस की तरह नज़र आते थे, शदीद तनकीद की ज़द में आए और इस बात पर माज़रत की है। जुमेरात को जारी होने वाले बयान में कहा गया है कि पार्टी को अफसोस है कि खतूत भेजे गए। किसी भी वक्त हमारा इरादा अपने काबिल कदर हामियों को गुमराह करना नहीं था। हमें अफसोस है कि ख़त किताबत एक महदूद ग्रुप को भेजी गई थी और आइंदा ऐसा नहीं होगा। हम किसी भी उलझन और जहमत की वजह से माज़रत ख्वाह हैं, पार्टी ने मुख्तसरन बयान में कहा। प्रीमियर डग फोर्ड ने फंड रेजिंग दस्तावेज़ात के हवाले से कोई अवामी बयान जारी नहीं किया। दूसरी जानिब एम पी पी रिक निकोलस को कोविड नाइन्टीन वैक्सीन लेने से इनकार के बाद ऑन्टेरियो के प्रोग्रेसिव कंजर्वेटिव उम्मीदवारों की फहरिस्त से निकाल दिया गया है।
May result in the loss of my
निकोलस ने एक न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में ऐलान किया कि उसने अपनी अहलिया के साथ मिलकर ज़ाती वजूहात की बिना पर वैक्सीन ना लेने का फ़ैसला किया। मैंने ज़ाती तौर पर फ़ैसला किया है कि कोविड नाइन्टीन वैक्सीन ना लूँ।
may result in the loss
प्रीमियर के कहने के मुताबिक वैक्सीनेशन एक इंतखाब है और तमाम ऑन्टेरियन बाशिंदों को इसके लेने या ना लेने के बारे में इंतखाब करने का आईनी हक है। इंतखाबी फहरिस्त से अखराज का मतलब है कि निकोलस अब आज़ाद हैसियत से इंतखाब लड़ेंगे। वो प्रीमियर डग फोर्ड की पार्टी के इन दो अरकान में से एक हैं जिनको वैक्सीन नहीं दी गई।
may result in the loss of my office as.
दूसरी जानिब कनाडा में वफाकी इलेक्शन मुहिम के दौरान अपोजिशन रहनुमाओं ने कनाडा में घरों की बढ़ती हुई कीमतों और रिहाइश में रसद के मुकाबले में तलब से पैदा शुदा बहरान को कम करने के दावे और वादे किए।
कनाडा के शहर टोरंटो में उन्नीस सौ पैंसठ में अगस्त के महीने में पड़ने वाली शदीद गर्मी का रिकॉर्ड टूटने वाला है। मज़ीद तफसीलात जानते हैं इस रिपोर्ट में।
कनाडा के शहर टोरंटो में उन्नीस सौ पैंसठ में अगस्त के महीने में पड़ने वाली शदीद गर्मी का रिकॉर्ड टूटने वाला है। टोरंटो में महकमा मौसमियात ने गर्मी में इजाफे की पेशगोई की है, जिसके मुताबिक जुमे के रोज़ चालीस डिग्री सेंटीग्रेड तक होना मुतवक्के है। टोरंटो अब गर्मी की लहर की जद में है, क्योंकि हफ्ते के आखिर में नमी का तनासब चालीस फीसद तक बढ़ने की तवक्को है। एनवायरनमेंट कनाडा ने जुमेरात की शाम इंतबाह जारी किया कि शहर उनतीस डिग्री सेंटीग्रेड से ज़्यादा गर्म है। ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत तीस से बत्तीस सेंटीग्रेड हो सकता है, क्योंकि नमी का तनासब छत्तीस और चालीस के दरमियान रहने की तवक्को है। हफ्ते को दर्जा हरारत अलबत्ता बेहतर रहेगा। ने इमरजेंसी कूलिंग स्टेशन खोल दिए हैं, जो आवाम के आराम करने के लिए एयर कंडीशन जगह फराहम करेगा और जहां ठंडे पानी का भी इंतज़ाम होगा। जबकि कूलिंग सेंटर्स में कोविड नाइन्टीन सेहत और हिफाजत के प्रोटोकॉल बशमूल जिस्मानी दूरी, मास्क का लाजमी इस्तेमाल और हाथ धोने ऐसे तमाम कूलिंग सेंटर्स पर नाफिज़ुल अमल होंगे।
कनाडा में कोरोना वायरस के सबब सबसे ज़्यादा हलाकतें क्यूबेक सूबे में हुई हैं। सूबे में कोरोना वायरस के मजमूई केसेस की तादाद तीन लाख तिरासी हज़ार एक सौ इक्यानवे है। मज़ीद तफसीलात जानते हैं इस रिपोर्ट में।
आखिरी इत्तलात के मुताबिक कनाडा भर में कोरोना के मरीजों की मजमूई तादाद चौदह लाख बासठ हज़ार नौ सौ छः तक जा पहुँची है, जबकि हलाकतें छब्बीस हज़ार सात सौ तिरासी हो गई, जबकि चौदह लाख चौदह हज़ार दो सौ छियासठ मरीज सेहतयाब हो चुके हैं। ऑन्टेरियो सूबे में कोरोना केसेस की तादाद सबसे ज़्यादा है। सूबे भर में कोरोना वायरस से मुतासिर होने वालों की तादाद पाँच लाख सत्तावन हज़ार चार सौ इक्यावन तक जा पहुँची है, जबकि हलाकतों की तादाद नौ हज़ार चार सौ अड़तालीस है। कनाडा में कोरोना वायरस के सबब सबसे ज़्यादा हलाकतें क्यूबैक सूबे में हुई हैं। सूबे में कोरोना वायरस के मजमूई केसेस की तादाद तीन लाख तिरासी हज़ार एक सौ इक्यानवे है, जबकि सूबे में कोरोना वायरस के बायस होने वाली हलाकतों की तादाद ग्यारह हज़ार दो सौ सतहत्तर तक पहुँच चुकी है। कैनेडियन सूबे अल्बर्टा में भी इस मोहलिक वबा में इजाफा देखने में आ रहा है, जहां दो लाख बयालीस हज़ार दो सौ अड़तालीस अफराद कोरोना वायरस से मुतासिर हुए हैं, जबकि दो हज़ार तीन सौ बयालीस अफराद हलाक हो चुके हैं। ब्रिटिश कोलंबिया में केसेस की तादाद एक लाख अट्ठावन हज़ार दो सौ छप्पन तक जा पहुँची है, जबकि सूबे में कोरोना वायरस से होने वाली हलाकतों की तादाद एक हज़ार सात सौ चौरासी है।
अफगानिस्तान के दारुल हुकूमत काबुल में इंतकाल इक़्तिदार और हुकूमत की तश्कील के लिए तालिबान रहनुमा कंधार से काबुल पहुँचना शुरू हो गए। मज़ीद तफसीलात जानते हैं इस रिपोर्ट में।
अफगानिस्तान के दारुल हुकूमत काबुल में इंतकाल इक़्तिदार और हुकूमत की तश्कील के लिए तालिबान रहनुमा कंधार से काबुल पहुँचना शुरू हो गए। तालिबान के साबिक वज़ीर अदल इंसाफ मुल्ला नूरुद्दीन तुराबी ने मीडिया से गैर रस्मी गुफ्तगू करते हुए बताया कि काबुल में सियासी रहनुमाओं से मुज़ाकरात के लिए पहले ही मुल्ला बरादर पहुँच चुके हैं। मुल्ला नूरुद्दीन तुराबी ने बताया कि तालिबान क़यादत सियासी कायदीन से हुकूमत साजी पर काबुल में बातचीत करेगी। बरतानवी मीडिया के मुताबिक तालिबान साबिक अफगान हुकूमत और नेटो अफवाज के साथ काम करने वाले अफगान अहलकारों और अफसरान की तलाश में घर घर जा रहे हैं। वाज़ेह रहे कि तालिबान के सियासी दफ्तर के तर्जुमान सुहेल शाहीन का अपने एक बयान में कहना था कि अफगानिस्तान में कोई आइन नहीं है, नया आइन तैयार करके मंजूर किया जाएगा। तर्जुमान तालिबान सुहेल शाहीन ने कहा कि चीन बड़ा मुल्क है जिसकी बड़ी मईशत और सलाहियत है। वो अफगानिस्तान की तामीर नौ, बहाली और तरक्की में अपना किरदार अदा कर सकता है। अफगान दारुल हुकूमत काबुल में मुजाहिरीन ने तालिबान से मुस्तकबिल की हुकूमत में ख़वातीन को शरीक करने का मुतालबा किया। मुजाहिरीन ने प्ले कार्ड्स उठा रखे थे जिस पर लिखा था कि अफगान ख़वातीन ने अपने हुकूक को बड़ी जद्दोजहद के बाद हासिल किया है।
अमरीकी अखबार की रिपोर्ट के मुताबिक जॉर्ज बुश, बराक ओबामा और डोनाल्ड ट्रंप के कमांडर अफगानिस्तान में नाकाम रहे। अमरीकी अखबार ने दो साल पहले कहा था, वाशिंगटन झूठ बोल रहा है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
अमरीकी जरीदे वॉल स्ट्रीट जर्नल ने इंकशाफ किया है कि अमरीकी महकमा ख़ारजा ने तालिबान के काबुल पर कब्ज़े के हवाले से बाइडन इंतज़ामिया को तेरह जुलाई ही को ख़बरदार कर दिया था। अमरीकी मीडिया के मुताबिक महकमा ख़ारजा की खुफिया केबल के ज़रिए वज़ीर ख़ारजा एंटोनी ब्लिंकन को बताया गया था कि तालिबान अफगान इलाकों पर तेज़ी से काबिज़ हो रहे हैं और बहुत जल्द काबुल भी उनके हाथ में आ जाएगा। जरीदे के मुताबिक काबुल पर कब्ज़े से एक माह पहले बता दिया गया था कि तालिबान की पेश कदमी को अफगान फोर्सेस रोक नहीं पाएंगे। अमरीकी अखबार वाशिंगटन पोस्ट ने अफगान जंग से मुतालिक रिपोर्ट जारी करते हुए बताया कि अमरीकी हुकूमत ने अफगान जंग से मुतालिक सच नहीं बताया। वाशिंगटन पोस्ट ने रिपोर्ट जारी करते हुए बताया कि अफगानिस्तान में तैनात चार सौ अमरीकियों ने अमरीकी पॉलिसी पर तनकीद की थी।
तुर्क सदर का कहना था कि तालिबान से मुश्तरका एजेंडे पर मुज़ाकरात करने के लिए तैयार हैं। चीनी वज़ीर ख़ारजा ने कहा कि आलमी बरादरी अफगानिस्तान पर दबाव डालने के बजाय उसकी मदद करे। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
तुर्की के सदर रजब तैयब उर्दवान ने कहा है कि अफगानिस्तान पर तालिबान के कब्ज़े के बावजूद तुर्की न सिर्फ अमरीकी अफवाज के मुकम्मल इनखला के बाद काबुल एयरपोर्ट का दिफा करने बल्कि तालिबान रहनुमाओं से मुज़ाकरात के लिए तैयार है। चीन के वज़ीर ख़ारजा वांग यी और बरतानवी वज़ीर ख़ारजा डोमिनिक राब का टेलीफोनिक राब्ता हुआ है। इस मौके पर चीनी वज़ीर ख़ारजा ने कहा कि आलमी बरादरी अफगानिस्तान पर दबाव डालने के बजाय उसकी मदद करे। रूसी वज़ारत ख़ारजा की तर्जुमान मारिया ज़ख़ारोवा का प्रेस ब्रीफिंग में कहना था कि तालिबान ख़वातीन के हुकूक और शहरियों के मफादात पर गौर के लिए तैयार हैं। एक सवाल के जवाब में तर्जुमान का कहना था कि रूसी सिफारती अमले और शहरियों को अफगानिस्तान से निकालने का कोई इरादा नहीं।
दुनिया में गुज़िश्ता चौबीस घंटों के दौरान कोरोना वायरस के सात लाख से ज़ायद नए केसेस सामने आए हैं, जबकि साढ़े ग्यारह हज़ार से ज़ायद कोरोना मरीज़ मौत के मुंह में पहुंच गए। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
दुनिया का कोई खित्ता कोरोना वायरस की मूजी वबा से महफूज नहीं, इसके मरीज़ों और इसके बाइस अमवात में मुसलसल इजाफा जारी है। दुनिया भर में गुज़िश्ता चौबीस घंटों के दौरान कोरोना वायरस के सात लाख से ज़ायद नए केसेस सामने आए हैं, जबकि साढ़े ग्यारह हज़ार से ज़ायद कोरोना मरीज़ मौत के मुँह में पहुँच गए। दुनिया भर में कोरोना वायरस से मुतासिरा अफराद की तादाद इक्कीस करोड़ आठ लाख चौवन हज़ार नौ सौ सात तक जा पहुँची है, जबकि इस मूजी वायरस से अमवात चवालीस लाख सत्रह हज़ार छः सौ तीन हो गई, जबकि अठारह करोड़ सतासी लाख पचानवे हज़ार नौ सौ तेईस कोरोना मरीज़ सेहतयाब हो चुके हैं। कोरोना वायरस के केसेस और इससे अमवात के एतबार से दस सर फहरिस्त ममालिक में तैंतीस करोड़ से ज़ायद आबादी का हामिल अमरीका ताहाल पहले नंबर पर है, जहां इस वायरस से अब तक छः लाख तैंतालीस हज़ार एक सौ बारह अफराद मौत के मुँह में पहुँच चुके हैं, जबकि इससे बीमार होने वालों की मजमूई तादाद तीन करोड़ बयासी लाख इकतीस हज़ार सात सौ सत्तासी हो चुकी है। कोरोना वायरस के अमरीका में इकहत्तर लाख अट्ठानवे हज़ार छः मरीज़ अस्पतालों, करंटीना मराकज़ में ज़ेर इलाज और घरों में आइसोलेशन में हैं, जिनमें से इक्कीस हज़ार तीन सौ इकतीस की हालत तशवीशनाक है, जबकि तीन करोड़ तीन लाख नब्बे हज़ार छः सौ उनहत्तर कोरोना मरीज़ अब तक शिफायाब हो चुके हैं। एक अरब से ज़ायद आबादी वाला मुल्क भारत कोरोना वायरस के मरीज़ों की तादाद के हवाले से दूसरे नंबर पर है, जहां इस वायरस से चार लाख तैंतीस हज़ार छः सौ बाईस हलाकतें हो चुकी हैं, जबकि इससे मुतासरा तीन करोड़ तेईस लाख अट्ठावन हज़ार आठ सौ उनतीस मरीज़ सामने आ चुके हैं। तुर्की में कोरोना वायरस से अमवात तिरपन हज़ार आठ सौ इक्यानवे तक जा पहुँची हैं, जबकि केसेस इकसठ लाख सत्तावन हज़ार सात सौ बहत्तर हो चुके हैं। सऊदी अरब इसी फहरिस्त में उनचासवें नंबर पर पहुंच चुका है, जहां कोरोना वायरस से अब तक कुल अमवात आठ हज़ार चार सौ उनचास रिपोर्ट हुई हैं, जबकि मुमलिकत में कोरोना मरीज़ों की तादाद पाँच लाख चालीस हज़ार सात सौ तैंतालीस तक जा पहुँची है।
TAG TV के पाकिस्तान स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए TAG TV.
TAG TV updates you about corona situation in Canada and around the globe. Daily Canadian News Bulletin in Hindi and Urdu only at TAG TV.